Everyone, welcome to arts study made easy. तो हमारी क्लास सेवेंथ की Geography Series चल रही है, जिसमें हम आज पढ़ेंगे chapter number seven, human environment settlement transport and communication, lecture four. इस चैप्टर के तीन लेक्चर्स पहले हो चुके हैं। अगर आप नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से देख लीजिएगा। और हाँ, अगर आपको हमारे लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का लेक्चर। तो इसके पहले वाले लेक्चर में, लेक्चर थ्री में हमने पढ़ा था रोडवेज़ के बारे में, Transport टॉपिक स्टार्ट किया था और रोडवेज़ के बारे में पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे रेलवेज़ के बारे में। ठीक, रेलवेज़ होती क्या हैं? तो the railways carry heavy goods and people over long distance quickly and cheaply. ये क्या करती हैं, ये जो भी हमारे हैवी गुड्स होते हैं और पीपल्स को मतलब बहुत ही ज़्यादा जो लॉन्ग डिस्टेंस रहती है उसमें वो ईजिली ये कैरी करती हैं एक जगह से दूसरी जगह। ये एक तरह की मीन्स ऑफ Transport है। और हाँ, ये बहुत ज़्यादा बहुत क्विकली और बहुत चीपली, मतलब जल्दी पहुंचाती हैं और सस्ती भी होती हैं, ठीक, अफोर्डेबल रहती हैं। The invention of the steam engine and the industrial revolution helped in speedy development of rail transport. Diesel and electric engines have largely replaced the steam engines. अब यहाँ पे बता रहे हैं कि सबसे पहले तो हमारा रेल में, रेलवेज़ में सबसे पहले हमारा इन्वेंशन होता है स्टीम इंजन का, ठीक, जो कि जो हमारा इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन है वो बहुत ज़्यादा मतलब डेवलप हुआ था रेल Transport को लेके, क्योंकि देखिए अब ये बहुत ही ज़्यादा मतलब क्विक थी और चीप थी, इकोनॉमिकल थी, इसलिए इसमें डेवलपमेंट करना हमारा सही रहता था उस टाइम पे। मतलब कोई भी चीज़ को अगर आपको Transport करना है एक जगह से दूसरी जगह तो रेलवे ज़्यादा बेस्ट मीन्स ऑफ Transport, ठीक। तो इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन के दौरान रेलवेज़ में बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट किया गया था। अब फिर धीरे धीरे क्या हुआ था, जो हमारे डीजल और इलेक्ट्रिक इंजन्स आए बाद में, वो स्टीम इंजन को रिप्लेस कर दिए। In place super fast trains have been introduced to make the journey faster. फिर उसके बाद और डेवलपमेंट हो रहा है और आज की डेट में हमारे पास सुपर फास्ट ट्रेन्स हैं जो कि मतलब एक जर्नी को और भी ज़्यादा फास्ट करती हैं, मतलब और भी ज़्यादा क्विक ये काम करने लगी हैं। The railway network is well developed over the plain areas. यहाँ पे भी जो हमारा रेलवे का नेटवर्क है ये सबसे ज़्यादा वेल डेवलप्ड हमारे प्लेन एरियाज़ में है, ठीक। बाकी जो भी हमारे डेजर्ट वगैरह के एरिया हैं या हम बात करें माउंटेन्स वगैरह की, तो वहाँ पे इतना ज़्यादा इनका डेवलपमेंट नहीं है। ऐसा इसलिए है क्योंकि देखिए वहाँ पे पटरी वगैरह रखने के रेल, रेल की जो पटरी रहती हैं उनको लगाने के लिए बहुत ज़्यादा तोड़ फोड़ करनी पड़ेगी पहाड़ वगैरह में, अ, लेकिन जो हमारा प्लेन वाला है उसमें आसानी से बिछाते जाओ, इसलिए वो थोड़ा इकोनॉमिकल पड़ता है, चीपर पड़ता है बनाने में। Advance technological skills have enabled laying of railway lines in difficult mountain terrains also, but there are much fewer in number. यहाँ पे कह रहे जो भी हमारी एडवांस टेक्नोलॉजिकल स्किल्स हैं, डेवलपमेंट हो रहा है रेलवे के मतलब लाइन पे, तो उसके कारण हम जो हमारे माउंटेन्स वगैरह हैं उसमें भी हम अब रेल की पटरी बिछा पाए, रेल, रेलवे के नेटवर्क को बढ़ा पाए हैं। बट हाँ, ये उतना ज़्यादा नहीं, कुछ ही मतलब वो मतलब अगर हम उनको प्लेन से कंपेयर करें तो उसके मुकाबले इतना ज़्यादा नेटवर्क को नहीं फैला पाए, बट हाँ धीरे धीरे उस पर काम चालू है। Indian railway network is well developed, it is largest in Asia. हमारा जो इंडिया का रेलवे नेटवर्क है वो बहुत ही ज़्यादा डेवलप्ड है और हाँ ये सबसे बड़ा रेलवे नेटवर्क है पूरे एशिया में, ठीक। ये एक फैक्ट था। अब ये डू you know में हम कुछ फैक्ट देखते हैं तो यहाँ पे क्या है, तो the train from Xining to Lhasa runs at an altitude of 4000 metre above sea level and the highest point is five hundred five thousand seventy two metre. तो यहाँ पे बता रहे हैं कि जो ट्रेन है जिंगजिंग से लहासा रन करती है उसका एल्टीट्यूड जो है वो सी लेवल से 4000 मीटर ऊपर है, मतलब हम कह सकते हैं, और जो हमारा हाईएस्ट पॉइंट होता है वो 5072 मीटर है। तो हम ये कह सकते हैं भाई ये रेलवे जो है, ये वाली जो रेल है ये हमारी सबसे हाईएस्ट रेलवेज हैं, ठीक। कौन सी? जो जिनिंग से लहासा की ओर रन करती है। ये हमारा फैक्ट था। अब यहाँ पे the Trans Siberian railway is the longest railway system connecting Saint Petersburg in western Russia to Vladivostok on the Pacific coast. तो यहाँ पे बता रहा है कि ये जो ट्रांस सिबेरियन रेलवे है ये हमारे मतलब वर्ल्ड की सबसे ज़्यादा लॉन्गेस्ट रेलवे सिस्टम है। क्यों? क्योंकि ये देखिए यहाँ पे अगर आप देख सकते हो फिगर में तो यहाँ पे हमारा सेंट पीस, पीट, सेंट पीटर्सबर्ग और यहाँ से ये वेस्टर्न रशिया से यहाँ पे ये, ये हमारे ये वाला जो पॉइंट है व्लादिवोस्टोक, यहाँ पे ये कनेक्ट कर रहे हैं पैसिफिक कोस्ट में। तो ये सबसे ज़्यादा लंबी रेलवे सिस्टम है, ठीक, हमारे वर्ल्ड की। ये एक फैक्ट था। इसको हम किस नाम से जानते हैं? तो ट्रांस सिबेरियन रेलवेज के नाम से, ठीक। ये फन, ये फैक्ट रहता है हमारा डू you know में। यहाँ से हमारा रेलवे स्टेशन का, सॉरी रेलवे स्टेशन नहीं, रेलवेज़ का टॉपिक ख़त्म होता है। अब हम आगे पढ़ते हैं वाटरवेज़ के बारे में। You have already learn that since early days waterways were used for transportation. अब आप, आप पहले पढ़ के आए हैं कि भाई वाटर को हम, वाटरवेज जो हैं उनको हम यूज़ करते थे as a transportation. Waterways are the cheapest for carrying heavy and bulky goods over long distance. They are mainly of two types, inland waterways and sea routes. तो यहाँ पे बता रहे हैं कि जो वाटरवेज हैं हमारे ट्रांसपोर्टेशन के वो बहुत ही ज़्यादा चीप रहते थे और उनको बेसिकली यूज़ किया जाता था बहुत ज़्यादा लॉन्ग डिस्टेंस में कोई भी हैवी गुड्स को Transport करने के लिए, ठीक। और ये बहुत ज़्यादा चीप पड़ते थे। दे अब इनको बेसिकली दो पार्ट में डिवाइड किया गया था। सबसे पहला हमारा इनलैंड वाटरवेज और दूसरा है हमारा sea routes. Navigable rivers and lakes are used as inland waterways. अब ये इनलैंड वाटरवेज में हम क्या यूज़ करते थे, तो जो भी हमारी मतलब रिवर्स वगैरह रहती थी, लेक्स वगैरह रहती थी, जिनको हम आसानी से नेविगेट कर सकें, उनको उसमें यूज़ किया जाता था हमारा, उनको मतलब हम इनलैंड वाटरवेज कहते थे। सम ऑफ द इम्पोर्टेंट, अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट इनलैंड वाटरवेज की बात की गई है। कौन कौन सी? वो हमारी Ganga Brahmaputra river system, then the Great Lakes in North America and the river Nile in Africa. ये कुछ रिवर्स और लेक्स की बात की गई है जो मतलब हमारा as a inland waterways work करते हैं, ठीक। अब हम बात करेंगे सी रूट्स के बारे में। तो sea routes and oceanic routes are mostly use for transportation transporting Merchandise and goods from one country to another. तो ये जो हमारे सी रूट्स इनको कब यूज़ किया जाता था या ओशनिक रूट्स को भी हम इनको कहते हैं, तो इनको हम यूज़ करते थे जब भी कोई गुड्स को एक जगह से एक कंट्री से दूसरी कंट्री में मूव कराना होता था, तब हम सी रूट्स का यूज़ करते थे। These routes are connected with the ports. ये जो हमारे सी रूट्स रहते हैं इनको बेसिकली हम पोर्ट्स से कनेक्ट करते हैं। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पोर्ट्स की बात की गई है। तो सबसे पहला हमारा है Singapore and Mumbai in Asia. हमारे एशिया में सिंगापुर और, और मुंबई है, ये इम्पोर्टेंट पोर्ट है। Then New York, Los Angeles in North America, Rio de Janeiro in South America, Durban and Cape Town in Africa, Sydney in Australia, London and Rotterdam in Europe. यहाँ पे कुछ पोर्ट्स की बात की गई है। पोर्ट्स क्या हैं? तो ये हमारे सी रूट्स का एक सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। ये क्या पोर्ट्स से ही हम कनेक्ट करते हैं। हमारा सी रूट जो है वो पोर्ट्स पे पो, मतलब एक पोर्ट है, हम एक पोर्ट से हम दूसरे पोर्ट में जाते हैं, ठीक, डेस्टिनेशन हम कह सकते हैं। ये यहाँ पे एक इनलैंड वाटरवेज की पिक्चर दिखाई है, ये हमारी देखिए यहाँ पे हम देख सकते हैं। ये इसका एक एग्जांपल हम आपको बता सकते हैं। ये गंगा सागर आप सुने होंगे, वहाँ पे लोग जाते हैं जब घूमने वगैरह, तो ये इस तरह की नाव में वो चढ़ के गंगा ब्रह्मपुत्रा रिवर को पार करते हैं। तो वैसे ही है कुछ ये नाव। अक्सर आप देखे होंगे कभी ट्रैवलिंग में ऐसे बोट्स वगैरह का यूज़। ये हमारे इनलैंड वाटरवेज में आते हैं, ठीक। सी रूट्स हम आपको बता चुके हैं, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या रहता है हमारा पोर्ट्स रहता है। कुछ इंपॉर्टेंट पोर्ट्स भी हम अभी देखें। तो आज के लिए बस इतना ही, इसके आगे हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। Thank you for watching and stay tuned with us.